आयोध्य लाई में आप से भी भक्तों का हरदिग स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम दर्शन करेंगे आयोध्या में स्थित कनक भवन मंदिर के और जानेंगे मंदिर से जुड़ी बातों के बारे में। पुन्न दायनी सर्जुनदी की गोध में स्थित आयोध्या में कुछ ऐसे मंदिर हैं जो भक्तों को भगवान राम और उनके राम राज के अनुभूति कराते हैं। आयोध्या में इनी मंदिरों में से एक है कनक भवन मंदिर जो स्वरण मई सुन्दर्ताग से परिपूर्ण है। ये महल राजा दस्रत ने अपनी पतनी रानी केकेई के कहने पर देवताओं के सिल्पकार विश्करमाजी से बनवाया था। जब माता सीता जी विवाह के बाद अयोध्याई तवरानी केकेई ने उन्हें ये महल मुह दिखाई में दिया था। इस मंदिर को सोने का घर भी कहा जाता है। मंदिर के गरव ग्रह में भगवान राम, माता सीता, अनुज लक्षमन और भरत सत्तुरधन सहित विराजमान हैं। भगवान राम और माता सीता ने स्वरण मुकुट पहने हुए हैं। मंदिर की विशेषता ये है कि आज भी ये एक विशाल और अती सुन्दर महल के समान परतीत होता है। मंदिर का विशाल आंगन इसकी सुन्दरता को और भी बढ़ा देता है। आज भी साधूसंत और शिराम जी के अनन्य भक्त ये विश्वास करते हैं कि महल में भगवान शिराम और माता सीता विचरन करते हैं। इसी विश्वास के कारण भगवार राम से जुड़ा ये मंदिर राम भक्तों के लिए विशेष महत्व रखता है। कहा जाता है कि मंदिर के प्रागण में बैठे रहने पर किसी भी प्रकार की कोई चिंता मन में नहीं रह जाती और व्यक्ती अपने सभी दुखों को भूल कर मात्र सीराम जी के चरणों में हो जाता है। तो आए इस मंदिर के दर्शन करते हुए अपने जीवन को धन्ड बनाए और मन में सिराम नाम का जाब करें। बोलो अयोध्या धाम की जय, सिराम चंद्र भगवान की जय। झाल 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 में सिराम जाब कि जय। झाल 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 तो आज के लिए बस कितना ही जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक आप खुश रहें, आनन्द में रहें, भगबान का भज़त करते रहें जो लिए बद में आच स्गाल झाल झाल